पचहत्तर का दूल्हा, पच्चीस की दुल्हन, मुंह में दांत नहीं, दुल्हन की बेकरारी, लाठी की जगह रेशमा का सहारा, पचहत्तर की उम्र में दिल पच्चीस का। एक शादी जो चर्चा का विषय बन गई है। जी हाँ, चर्चा जिसने लोगों को हैरान और परेशान दोनों कर दिया है। जो भी सुन रहा है वो दांतों तले उंगलियां दबाने को मजबूर हो जा रहा है, क्योंकि जिस उम्र में लोग सहारे के लिए लाठी थामते हैं, उस उम्र में एक शख्स ने शादी रचा ली, अपने लिए दुल्हनिया ढूंढ ली। उस उम्र में एक शख्स की तरफ से नई नवेली दुल्हनिया को अपने घर बारात सजा के लाया गया। अखबार से लेकर समाचार तक हर जगह इस शख्स की चर्चा हो रही है, जिसमें चार चांद लगा रही है दुल्हनिया, जो अपने साजन के लिए अपने हाथों में मेहंदी सजाए बैठी है। दिल में बहुत सारे अरमान लिए, जिसकी खुशी उसके साजन के चेहरे पर नजर आती है, जो सेहरा बांधकर निकाह के लिए महफिल में बैठा है। अब आपके जहन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये शख्स है कौन और आखिर इसकी इतनी चर्चा क्यों हो रही है। ये तो बड़ी आम सी बात है कि एक शख्स और एक दुल्हन शादी के जोड़े में दिख रहे हैं। तो जैसे ही आप इस शख्स के चेहरे से इस सेहरे को हटाएंगे और देखेंगे तो ये शख्स आपको सामने आपके सवालों के जवाब के साथ होगा। आपके जहन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये खुशनसीब कौन है, इसका नाम क्या है, ये कहाँ का रहने वाला है। तो अब सारे सवालों का जवाब आपको हम दिए देते हैं। गया के रहने वाले ये शख्स हैं नूरानी साहब, जो कहने के लिए तो सत्तर साल के हैं, लेकिन हैरानी की बात ये कि ये खुद को पचास साल का बताते हैं। खैर, उम्र जो भी हुई नूरानी साहब की, लेकिन दिल से ये बहुत दिलदार हैं। दिल इनका अब भी बच्चा है, क्योंकि इस उम्र में भी ये शादी के लिए बेकरार हैं और इस अनोखी शादी के पीछे की कहानी क्या है वो भी बता देते हैं। 25 साल की रेशमा से इन्होंने निकाह रचाई है। नूरानी साहब की पहली पत्नी चार साल पहले उनका इंतकाल हो गया, वो अल्लाह को प्यारी हो गई और शादी के पीछे का तर्क नूरानी साहब इसी अकेलेपन को दे रहे हैं। कह रहे हैं कि भाई अकेलापन महसूस हो रहा था और इसलिए जीवन साथी की तलाश थी। रेशमा के तौर पर उनकी ये तलाश पूरी हो गई। रेशमा ने शादी इनसे रचा ली है और नूरानी साहब के दो दो बेटे हैं। इन दोनों बेटों की शादी भी इन्होंने कर दी है। दोनों बेटे इनसे अलग कमाने के लिए कहीं और रहते हैं, लेकिन नूरानी साहब को परेशानी हो रही थी और ऐसे में परेशानी का हल इन्होंने रेशमा के तौर पर ढूंढ लिया। रेशमा से शादी इन्होंने रचा ली है। अब रेशमा से शादी के बाद लोग पूछ रहे हैं कि भाई नूरानी साहब, अगर जिस उम्र के पड़ाव पर आप हैं, अगर आपको कुछ हो गया तो उसके बाद रेशमा का क्या होगा? ये नूरानी साहब ने नहीं सोचा क्या? अब खैर, ये तो नूरानी साहब और रेशमा दोनों ने ही सोचा होगा। और अकेलेपन की दवा शादी में जब नूरानी साहब ने ढूंढ ली है तो रेशमा भी खुश नजर आती है। नूरानी जी का तर्क आपने तो सुना ही, अब नूरानी साहब ही जाने कि रेशमा के साथ वो अकेलापन और परेशानी दोनों दूर किस तरीके से करते हैं। शादी ने हालांकि सबका अट्रैक्शन अपनी तरफ ज़रूर खींच लिया और चर्चा ज़रूर कर दी, सबको चौंका ज़रूर दिया। इस खबर पर आपकी क्या है राय, बताइएगा ज़रूर।